से अब आगे चलते हैं सिल्वी कुल्चर के स्रिकृटे पार्ट कर इसमें हम क्लियर कर चुके हैं कैल और रे ख्यों Приlles कर चुकêtre अब यहां पर अपना बचति का में तो रिजर एप पहले देख चुके हैं और यहां जो high forest का है तो यहां पर selection system और इसका accessory system और इसके अलावा जो अपना पचा है पुराने वाला कोपाई system पो तो यहां पर तीन system में अपने इस लेक्टर में पढ़नेंगे तो पहले ले लेते हैं selection system तो सबसे पहले तो हम यह देखना चाहिए कि हमारे clear filling और shelterwood की ऐसी कौन सी समझ से आया है जो अभी तक solve नहीं होगी है तो पहला तो यह है कि अभी चाहिए वो clear filling और shelterwood यह अभी भी natural forest से बहुत लंबे रहे हैं अभी तक बहुत दूर ही है अभी इनकी condition बिल्कुल natural forest जैसी नहीं रही क्योंकि कहीं न कहीं यह artificial है दूसरा है हिली topography clear filling तो 100% failure है और shelterwood जहाँ अगर एक हेक्टर में 25 से 50 पेड़ के बीच में अगर छोड़ भी देते हो तब भी वो काम नहीं होता है आप खोदी compare कर लो 50 पेड़ अगर एक हेक्टर में लगा दो तो क्या होगा पूरे जमीन तो अब भी open है तो high forest भी यह जो shelterwood system है वो भी हिली topography पर लगबख फैन है पूरी की तरह है यहीं बजाए कि एक example आपको question आया कि क्यों साल forest जो है वो पहले जो shelterwood में था uniform system में था वो failure होने के बाद उससे दूसरे system में लेकिया आए इंडियन irregular shelterwood system में इस रेगुलर जो है means shelterwood system को जो last part है वो कई ना कई selection system के पास का है यह यह बोल सकते हैं कि उसी का advanced form selection system आ गया है तीसरा issue है regeneration का ऐसे पेड़ खसकर qualifers जो 25-25 साल regeneration में रहे लेते हैं 25 सालों के regeneration activity पर काम करना बहुत पैसा खर्शी करता है क्योंकि actually काम तो ज़्यादा कुछ होता नहीं है लेकिन आपको लेवर फूर मैंटिन करना के रहना परता है तो यह investment बढ़ा देता है और investment पढ़ गई तो समझ लो खाली की अपना पै हमाल है मैं वहाँ पर स्टिंबर के market demand है नहीं market demand है यूपी में तो आप महां से extract करके यूपी टेक लेकर आओगे तो यह भी इस्व है means आप forest से उतने ही extract करो जितनी आपकी market की demand है उससे जदा extract करना भी अपने लिए एक problem ही खड़ी करेगा क्योंकि उतनी जरुवत नहीं ह अगर आप ज़्यदर दिया किया होगे तो उसकी price कर जाएंगे ओके तो चलो पहले देखते हैं selection system को तो आपको बोला high forest system का ही है आप इसे क्यों बोला इसे diffused trees generation क्योंकि आप आपने क्या किया कि जैसे आपने clear filling system होता था यहां पर picture आपको जो clear filling system में जो annual coop दिख रहा है व इसको आपने cut किया था लेकिन यहां पर actually हम वही समस्यां दिख रहा है कि आपने specific area ले लिया लेकिन अब हम कोई area select नहीं का रहे हैं अब पूरा जंगल अपने अपने काम का है यहां पर selection system में दो type के होता है एक होता single tree selection और दूसरा होता group selection इसे इतना simple ले लो अब अपने लिए एक हेक्टर का एक annual group खाम का नहीं अब अपने पास पूरी पूरी जो 10,000 हेक्टर का जो अपना पुराना property चल रही थी वह वस होई गया है अब अपने पूरे empire में खड़े होंगे सुभाई सुभाई घूमने जाएंगे और यह देखेंगे कौन सा पेड अब इंटर को कबर खर लेता है उसे उखाड़ लेते हैं तो यहां एक एक ट्री उखाड़ते हैं इसलिए उसे बोलते है सिंगल ट्री श्लैक्सान लेकिन अगर सिंगल ट्री ना करके इसी इसी वर्क को अगर ग्रुप में जिया जाए जैसे आपने एक वैली नंबर पाच पकड़ी वहां से आपने डिड़ 200 पेड़ों को निकाल दिया फिर वहां रिजनरेशन करना सुरू कर दिया अगली सार आपने वैली नंबर थी पकड़ ली किसी दिन वैली नंबर को दूसरी पकड़ दी इस टाप से आप उनको नंबर दे करके पूरी पूरे ग्रुप में इस एरिया के पेड़ों को निकाल रहे हैं लेकन यह clear feeling जैसा क्यों नहीं है क्योंकि यहां भी जब आप पेड़ों निकाल रहे हैं तो क्यों भाई निकाल रहे हो जो explorative diameter को cover कर लेते हैं आपके इसको थोड़ी बहुत बचवी जाते हैं और इसका जो एरिया है जिसे आप remove क कर रहे हैं वह ना तो पहले से fix हैं और नहीं बहुत बड़ा होता है और नहीं ऐसा है कि आपने एक अक्टर का इस साल निकल अग़ी साल भी एक המॉस है ऑह अहां ऐसा नहीं है तो पहले देखो इसमें single tree में देख लेते हैं तो जब आप एक एक upper north निकलोगे तो pattern of क्या होगा वह एक पर निकाल ला है पैटर्न ओफ रिंग में क्या निकालोगे आप मोड़ो फ्री जनरीशन 100% नेचुरल ही होनी जाला है और क्रॉप तो 100% मिक्स होगी क्यों क्यों कि सभी एज़ी है और आपने सभी सब्सक्राइब का मिक्स कंपोजिशन भी ग्रो किया होगा तो क्यों कि मार्केट डिमांड के वल एक ही स्पीसीज की तो नहीं होगी ना अधर की भी होगी और फिर जब ऐसी कंडिशन है तो आप यह चाहोगे कि वह साइट बेटर प्रोटेक्ट हो साइट क्वालिटी बेटर एक्स्प्लाइट हो और मार्केट में सभी टाइप की जो सभी इसकी फॉरेस्ट होगी यानि कि 100% uneven edged forest होना है इस टाब के फोरेस्ट को हम बोल देते हैं जनली selected forest जैस्टन फोरेस्ट अब इसके advantage, disadvantage और application होगा यह discuss करने वाला अपना मुद्दा नहीं है क्योंकि यह लग मिस्क्रॉप है तो मिक्स क्रॉप के जो advantage होंगी वो इस उनीं को तो solve करने के लिए मिसले कि आ है तो उसके जो जो क्लियर की एडवांесть होंगे जैसे उसमें M 향ival distribution यहां कर पाएंगे क्लियर कीमर में क्वालिटी ज्याद होगी मतलब specific quantity जो आपकी टर्गेट्टीज ड्रेमांड है वहıyorsun जदा होती है यहां पर हुपाएगे नहीं बट टोटल वालिम यहां ज़्यादा होगा तो जैसे फुडर है टेमबर जो मींस फ्यूल टाइप का प्रोडक्शन है वह यहां पहुच ज़्यादा होगा अप्लिकेशन कहां करेंगे सीधा सब मुद्दा है इसका अप्लिकेशन के लिए इसका सिंगल ट्री सिलेक्शन का हम जरनली हेली रीजन में घरते हैं तो कोई भी कौनिफर्स उठाल लेना और उस पर पकड़कर देदेना ठीक है क्योंकि देखो यहां पर कभी ट्रीक नोपी तो अपन नहीं होती है तो यहां पर सेट डेमांडर या सेट बेरे ट्री भी इसली आसानी से ग्रोग कर सकते हैं इसलिए कौनिफर्म है कोई भी पेड़ो सब में लगेगा ओके दूसरा होता ग्रूप सिलेक्शन जैसे इसमें आपको दिख रहा है कि पहला एक फूरेस्ट क पैच था उसमें गुरोप को कट कर दिया फिर दूसरा को कट कर दिया यहां पर थोड़ा गुरूप होने लगी और यहां तुर तीसरा कट है तो इसमें एक रीना कट के गुरूप मा कट किया या-जा-लेस इसलिए इसलिए से बोलतांThe street Bi Darkness Plan COunt It फुरेस्ट कैसा होगा अनिवनेजड होगा हाँ गुरुप में आप जहां रिजनरेट एक साथ की है उसे वो छोट इचे पैच को भले जो सौ मीटर बाई सौ मीटर का माल लो लेकिन अगर अबराम देखोगे तो वह अनिवनेजड होगा क्योंकि उसमें दूसरी स्पीसी वहां पर आकर ग्रो कर जाएंगे किसी के हत्प नहीं होता कंट्रोल नहीं होता है बालाम और चाइअ कोई व्यार करके ट्रब कर लेता है यृता इंड़ी एड़ी करेंगे अफ्र इसके ही अप्लीट्रूप सेलेकशन करें तो मुझे नहीं लेका कि हैने ल Алеकिन आप समझ सकते हो कि हो मिक्स्क्रूप कि क्या होगे वह इसके. और जो जो उसके एडवांटेज थे सिंगल ट्री के वही ग्रूप के होंगे बेसिकली दोनों क्योंकि एक ही कंपोनेंट है ओके आगे चलते हैं तो यहां पर बापस किया गया है कि एडवांटेज अब सिलेक्शन सिस्टम तो मैंने यहां पर किवल इसलिए एक्स्प्रिन किया क्योंकि कई बार होता है कि मैं बताते से भूल जाता हूँ जो बताना था और फिर बाद में याद आया तो पॉसिबल नहीं हो पा था कि मैंने करो क्योंकि आगे भी बाद नहीं होता है तो एडवन्टेज देखलो कि हम जैसे हमारा जो अभी तक चाहरा रास्ता चल ला था किलियर फिलिंग उसके बाद आया हम सल्टर बोर्ड और फिर इसके बाद आया सिलेक्शन तो वही जो मैंने आपसे पहले गोला कि all disadvantage of previous system are the advantage of this system and advantage of previous system are the disadvantage of this system जैसे पुराने में soil erosion और wind throw अगरे कि जो condition थी natural regeneration उनका नहीं हो पा रहा था स्वैल को efficiently उट्राइज नहीं कर पा रहे थे वो सबके सब यहां पर हो रहा है वो हिली रिजन के लिए suitable नहीं थे वो सबके सब यहां हो रहा है लेकिन उनमें जो advantage थे वो यहां पर बिलकुल नहीं मिल रहे हैं आपको जिसमें ने बताया था में के निया जी सान है fire protection regeneration और surveillance अब surveillance की बात कीजिए तो एक वद तो वहां पर पहले वरक चला था एक हक्टर में कोई engineer था यह कोई भी बंदा था जो डियाफ हो है वो एक हक्टर यह दस हक्टर जो एक ही जगा एरिया में regeneration पर चला उसकी जो एक ही शर्विलेंस असानी से कर सकता है यह दस जार एक्टर में कहां पर regeneration रहा है कौन कंट्रोल कर रहा एक आदमी की यह खाद नहीं हो थी को पूरे पूरे ध्यान रख सके और पूरे ध्यान रखने के दस सर्विलेंस के लिए लोग रख दिए तो फिर वह यह इन्मेस्टमेंट पर जाएगा ओके आप चलो आँगे आते हैं कंडिशन आप एप्लिकेशन टोपोग्राफी बगए तो हम सीधे हिली को देखते हैं जनरली जो हमारा इनका एप्लिकेशन करते हैं जो वह जो रिवर ब अगर फ्लडिंग आजाएगी सवरी मेरा कहने का मतलब करेंफॉल होती है अगर वेजीटेशन उस रेंफॉल को नहीं रोक एगी तो पूरी पूरी रेंफॉल सीधी जाएगी रिवर में और इसका रिचाइट होगा कि रिवर के जो वाटर लिबल बढ़ेगा तो जो लौर है वहां पर आजाएगी फ्लड जैसी कि अगर उपर हमाले में रेंफॉल ज्यदा हो जाती है और फुरेश्ट वेचीटेशन नहीं रोक पाती है तो यूपी व्यार में फिर फ्लडिंग आनी है ठीक है फिर इसका एप्लिकेशन के लिए यह है कि आप सेलेक्शन क्यों मार्केट की यहां एक बात और मार्केट की रिक्वाइर्मेंट मार्केट कई बार एक साइस के टेमबर चाहिए होता है तो आपको वहीं देना है कुछ भी नहीं पकड़ा सकते हो इसके बाद अपना आता है ऐसे सारी सिस्टम तो यह तो खतम हो गया ऐसे सरी सिस्टम देखत करा क्योंकि यह पुरानी जो हमारे तीन सिस्टम थे उनमें कहीं बैठ नहीं रहा यह बोल सकते कि वहीं तीन सिस्टम थे उनमें काई ना काई किसी में थोड़े अपने हिसाब से मोडिफिकेशन होता है इसे समझ लो कि जैसे मैंने आपको नूट्स दिये अगर आपको दो मंत और मिल जा तो आप उनको अपने अपको नूट्स बनाओगे मिस पहले से एक सिस्टम है उसको थोड़ा लोकलाइज अपने अकोर्डिक मोडिफिकेशन करना तो ऐसे ऐसे सिस्टम में जो पहले तीन जो हमने पढ़े है उनहीं से लोगों ने अपने अकोर्डिंग थोड़े मोडिफाइड किये और उनने कि थोड़े मोडिफाइड है इनकी कुछ स्पेश्फिक कंडिशन है इसलिए हां पर यहां पर आपको ने तीन ही इसलिए पढ़ रहे हो क्योंकि है तो यह बहुत सारे लेकिन रिमैनिंग क्या है उनका कोई इंपोर्टेंस नहीं है यह हम ऐसे इंडियान एप्लिकेशन नही कि इसमें क्या होता है बस सिंपार है कुछ नहीं एक अपर है और धूसरी नीचे कीम आपने आप में इवन एजट है लेकिन अकड़को कम लोगय कटिर ने निकल जाएगी तो लेकिन दोनों स्टोडी अपने आप में इवनेज़ेट है क्योंकि उपर की यह करा कि सी जवर पूरी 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 प्यूर है नीचे की यह सबोज आपने ऊपर टीक टीक ग्रोका रखा है और नीचे कोई चंदन ग्रोका रखा है दोनों की दोनो इवनेज़ेट है मैं इ इसका advantage क्या हुगा वह यह कि पहला तो advantage इसका यह हुगा के lower story ऐसी crop को हम grow कर लेते है lower story में जो set demand rate set bearer है मतलब ऐसी crop जो open में नहीं grow कर सकती क्योंकि उसे highlights मिले गई तो बढरन हो जागी वो भी यहार two story के अंदर नीचे रह करके grow कर जाती है दूसरा एक ही एरिया पर आपको दो-दो क्रॉप मतलब डवर्ट पर नहीं भी इंकम बेटर हो जाती आपकी और अन्सुटेवल इस प्रिसीज को भी आप ग्रोगा लेते हैं तो यह सीधे की सीधे दो एडवांटेज होगा है ठीक है लेकिन इसके डिसएडवांटेज भी है डिसएडवांटेज पहले तो यह है कि जब आप दो-दो क्रॉप करोगे जब पुरानी वारी क्रॉप को मतलब यह जो बड़ी क्रॉप है उसे कट करोगे तो क्या होगा वो गिरेगी हवा में तो टपके कि नहीं जब नीचे गिरेगी तो नीचे वाली क्रॉप को भी बरव पार होती है पस यह इसकिल वाला भी एकिशु अपनी लिया जाता है फिर वही है कि इस टाइब को अप्रिशन कोई लेवल की स्किल चाहिए लेवर इंटेंसिव होते हैं तो इसके वज़ाए है कि अगर हमने उन्हें हाई लेवल की उसके रिक्वार्मेंट के अगोण लेव यह इस बहुत है और दूसरा शेट बिए रहर यह सेट डमांडर जाइसरे मैं आपको टीग और चंदन बता दिया जाओध में देल लेना जो जो जली होता क्या कि साल जो नौर्थ इंडिया में होता वह हमाला की तरही रही रिजन उसमें भी साल बहुत है और चील पायन यह पाइनस रॉक्स वारगी वह भी ऐसा प्लांट है जो उस रीजन में बहुत ग्रोव खायता है साल और चील पाइन दोनों के दोनों लाइट डमांडर दोनों ही स्ट्रॉंग होते हैं उनके साथ अधर चीज़ें भी ग्रोव होते हैं जो सेड भी आ रहे हैं यहां जो एक्जाम से गलो करती तो इस के लगवाव हम डूरू इस्टोरी गल में इस साथ हम पाइन को भी गलो कर लेते और साल को भी अधर को देखानि जाए लोगर रेजड़ हैं घर कम ठ्रॉब Listen कि प्रॉटरी को रूटे रहने और एक्वाटन में घunda देट जब एक बड़ खाट दिया तो कुछ पीड़ों को हम छोड़ देते हैं क्या हमारा परपस है कि अगर हम सपोज एक ट्री का दस साल होने के बाद मुझे उसे पांच साल की रोक दिया तो क्या होगा कि उसे जब अगले पांच साल और मिल जाएंगे को अपना रिजर ठीक हम अब आंगे जानते हैं